Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। तो बच्चों, जैसा कि शाम को सात बजे हम लोग यहाँ पे मिलते हैं अपनी क्लास के साथ, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं आपका pineapple production technology of pineapple. हम लोग क्रॉप्स पढ़ रहे हैं, धीरे धीरे उन्हीं सारी क्रॉप्स में हम लोग आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। तो हम लोग अपनी क्रॉप्स में काफ़ी आगे आ चुके हैं, बहुत सारी क्रॉप्स हम लोग पढ़ चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। गुड इवनिंग आरुषि। चलिए शुरू करते हैं बच्चों आज का अपना टॉपिक। जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए और फिर हम लोग शुरू करते हैं पाइनएप्पल। आज हम लोग पढ़ेंगे पाइनएप्पल। क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम लोग पाइनएप्पल पढ़ने वाले हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके बनते हैं। ठीक है, उन सारी चीज़ों को हम लोग ध्यान में रखेंगे। Hello Rahul, good evening Bhumika, good evening Sushmita. चलिए जल्दी से आप लोग फटाफट जुड़ जाइए, फिर हम लोग शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास बिना किसी देरी के साथ। ठीक है, आज हम लोग पढ़ेंगे पाइनएप्पल। गुड इवनिंग रचना। चलिए बच्चों शुरू किया जाए। चलिए तो फिर शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। पाइनएप्पल पढ़ने वाले हैं, पाइनएप्पल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का अपनी क्लास में क्या है। ठीक है, देखो सबसे पहले आपको दिख गया क्या? सबसे पहले आपको दिख गया पाइनएप्पल। जिन्होंने पाइनएप्पल का प्लांट्स नहीं देखा है वो यहाँ पे देख सकते हैं, पूरा प्लांट है। ये मत समझना कि केवल फ्रूट फ्रूट है, प्लांट के साथ फ्रूट है, पूरा खेत है प्लांट किसका? पाइनएप्पल का। ठीक है, कल्टीवेशन है पूरा पाइनएप्पल का, ऐसे ही लगाए जाते हैं। ये आपका प्लांट्स है, ये आपका फ्रूट है, बाकी सारी चीज़ें हैं। अब आपको यहाँ से दिख गया होगा कि प्लांट पाइनएप्पल का छोटा पौधा होता है, ना कि कोई बड़ा पेड़। चलिए आगे बात करते हैं पाइनएप्पल की। तो जो बोटेनिकल नेम होता है वो होता है अनानास कोमुसस या अनानास सटाइवस। ठीक है, अलग अलग स्पीसीज हैं, स्पीसीज चेंज होने से उसके नाम चेंज नहीं होते हैं। मोस्टली जो नाम इसका चलता है वो अनानास कोमुसस चलता है और इसका दूसरा नाम है, जो दूसरी स्पीसीज है उसका नाम है अनानास सटाइवस। ठीक है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। फैमिली है इसकी ब्रोमेलियसी। क्या है फैमिली इसकी? ब्रोमेलियसी है और ओरिजिन जो है वो है ब्राजील। यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता है। जो क्वेश्चन इसमें दो बनते हैं वो क्वेश्चन सबसे ज्यादा बनते हैं एक फैमिली से, एक बनता है कहाँ पे इसका उत्पत्ति स्थान है। फ्रूट ज्यादा दिख रहे हैं, हाँ क्योंकि ये फील्ड की फोटो है, खेत की फोटो है, जिसकी वजह से फ्रूट फ्रूट ही दिख रहे हैं। ठीक है, सारे फ्रूट ही हैं। चलिए आगे बात करते हैं कि जो ब्रोमेलिएसी है इसमें एक एंजाइम पाया जाता है, इसमें एक तरीके का वो पाया जाता है जिसका नाम होता है ब्रोमेलिन। क्या नाम होता है? ब्रोमेलिन नाम होता है। ठीक है, ये एक तरीके का आप इसको एंजाइम बोल दो या एक तरीके का आप इसको केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स बोल दो जो इसमें पाया जाता है। यहाँ से आपका क्वेश्चन बनता है कि ब्रोमेलिन किसमें पाया जाता है, तो आप बताओगे कि ब्रोमेलिन जो होता है वो ब्रोमेलिएसी फैमिली यानी कि आपके पाइनएप्पल में पाया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं।
ठीक है, आगे बात करते हैं किसकी, क्लाइमेट की। क्लाइमेट की बात करते हैं और देखते हैं कि क्लाइमेट कैसी क्या है और कौन सी क्लाइमेट इसके लिए परफेक्ट होती है। ठीक है, चलिए, it is a tropical fruit. आपको मालूम है कि ट्रॉपिकल फ्रूट है, क्यों? क्योंकि जहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, हॉट क्लाइमेट ज़्यादा होती है, वहीं पे क्या करते हैं, वहीं पे इसको ग्रो ग्रो कराते हैं। It thrives well in a mild tropical. Mild tropical का मतलब है जहाँ पे ट्रॉपिकल जैसी कंडीशंस नहीं है, लेकिन फिर भी क्या है, थोड़ा बहुत सब ट्रॉपिकल वाली कंडीशन है, वहां पे भी आपका ये ग्रो कर जाता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। It grow wells near the coast as well as in the interior. कह रहा है नियर द कोस्ट, कोस्ट का मतलब है जो हमारे समुद्र के आसपास वाले क्षेत्र हैं। ठीक है, जो हमारे समुद्र के आसपास वाले क्षेत्र हैं, उन सारे क्षेत्रों में क्या होता है, उन सारे क्षेत्रों में बहुत अच्छा ग्रो करता है। क्यों? क्योंकि वहां पे क्या होता है, वहां पे जो आपका ह्यूमिडिटी है एक तरीके से देखा जाए वो बढ़िया होती है। ठीक है, वहां पे आपका अच्छा ग्रो करता है as well as interior. Interior का मतलब है मतलब है कोस्ट रीजन को छोड़ के उसके अंदर की तरफ जब आप बढ़ेंगे तो वहां उस रीजन की बात कर रहा है, वहां पे भी ये अच्छे से ग्रो करता है। चलिए, so long as the temperatures are not extreme. ठीक है, कह रहा है कि कोस्टल रीजन पे क्या होता है कि अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर नहीं होता है। ठीक है, अगर आप एवरेज टेम्परेचर देखेंगे तो कोस्टल रीजन पे एवरेज टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं होता है। ठीक है, ये वही कह रहा है। आगे बात करते हैं the optimum temperature range from, ठीक है, range from 21 to 23 degree centigrade. कह रहा है कि पाइनएप्पल की कल्टीवेशन के लिए, यानी कि हिंदी में अनानास बोलते हैं, आपको मालूम होगा, अनानास की खेती के लिए कितना, 21 से 23 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर कैसा होता है, परफेक्ट होता है। ठीक है बच्चों, as low temperature no fruit bud differentiation take place. ठीक है, कि अगर ज्यादा टेम्परेचर कम हो जाएगा, कैसा, अगर ज्यादा टेम्परेचर कम हो जाएगा तो जो फ्रूट बड डिफरेंशिएशन है, क्या, जो फ्रूट बड डिफरेंशिएशन है, यानी कि जो आपके फ्रूट बनते हैं, यहाँ पे जब फ्रूट बनना शुरू होता है तो उससे पहले बड बनती है। ठीक है, उसका डिफरेंशिएशन नहीं होगा, यानी कि आपका फ्रूट बनना स्टार्ट नहीं होगा अगर आपका टेम्परेचर ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, चलिए उसके बाद कह रहा है it can we grow up to an elevation of 1100 metre above the mean sea level. ठीक है, और कह रहा है provided they are free from frost. दो चीजें और होनी चाहिए, जो ऊंचाई है आपके फ्रूट की, यानी कि किस ऊंचाई तक हम कल्टीवेशन कर सकते हैं, तो 1100 मीटर एबव लिखा है। देखो बच्चा, एक चीज आप समझो, जो आपके ट्रॉपिकल या सब ट्रॉपिकल फ्रूट हैं, ठीक है, जो आपके ट्रॉपिकल या सब ट्रॉपिकल फ्रूट हैं वो मोस्टली 1100 से लेकर लगभग 1500 तक, 1500 तक मीन सी लेवल तक ही ग्रो होते हैं। क्यों? क्योंकि यही एक ऐसी ऊंचाई है जहां पे बहुत ज्यादा टेम्परेचर डाउन नहीं होता है। ठीक है, <coughs> अगर हम इससे ऊपर बढ़ने लगेंगे ना, जैसे 1500 से 2500, 2700 अगर जाने लगेंगे तो फिर क्या होगा, वहां पे टेम्परेचर डाउन होने लगेगा, क्योंकि हम लोग फिर कहाँ पे बढ़ रहे हैं, क्योंकि फिर हम पहाड़ों की तरफ बढ़ने लगते हैं। तो जैसे ही 1500 से ऊपर जाते हैं तो वहां पे आपके कौन से फ्रूट ग्रो करेंगे, वहां पे आपके ग्रो करेंगे ट्रॉपिकल, सॉरी टेम्परेट फ्रूट आपके वहां पे ग्रो करेंगे। तो आप मीन सी लेवल में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज मत होइएगा कि आपको लग रहा है कि हर क्रॉप में थोड़ा बहुत 100-200 का अंतर आके आ जाता है और एक कंफ्यूजन रहता है। नहीं, आपसे डायरेक्टली मीन सी लेवल से क्वेश्चंस नहीं पूछेगा, बहुत रेयर ही है एग्जामिनर का दिमाग खराब हो जाए और वो पूछ ले, ठीक है, नहीं तो क्वेश्चंस नहीं पूछेगा मीन सी लेवल से, ठीक है, इस बात को आप ध्यान रखिए। लेकिन मैंने आपको एक आइडिया दे दिया है कि 1500 तक अगर आपका आ रहा है तो वो एक एवरेज आएगा ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल के लिए, ठीक है। चलिए उसके बाद कह रहा है कि provided they are free from frost, यानी कि वहां पे पाला नहीं पड़ना चाहिए। क्यों पाला, जब भैया ट्रॉपिकल कंडीशन है तो पाला तो वैसे भी वहां नहीं पड़ेगा, तो पाला नहीं पड़ेगा तो आपका क्रॉप कैसा रहेगा, आपका क्रॉप वहां पे अच्छा रहेगा और इसको चाहिए भी कि वहां पे पाला ना पड़े, ठीक है, उसी रीजन में ये ग्रो करेगा। चलिए <coughs> अब आगे चलते हैं, बात करते हैं सॉइल की। किसकी बात करते हैं, मृदा की बात करते हैं, ठीक है, मृदा की बात करते हैं और देखते हैं। कह रहा है pineapple can be grown on any type of soil except heavy clay. कह रहा है कि हैवी क्ले सॉइल को छोड़ के, हैवी क्ले सॉइल को छोड़ के सारी मृदा में आपका आराम से ग्रो कर जाएगा, लेकिन उसके साथ साथ इसको कुछ ऐसी मृदा भी चाहिए जहां पे ये अच्छे से ग्रो करे। तो कह रहा है however sandy loams, laterite, slightly acidic soil with pH 5.5 to 6। कह रहा है कि जो इसको पीएच चाहिए स्लाइटली एसिडिक सॉइल हो, कैसी, स्लाइटली एसिडिक सॉइल हो, और पीएच जो आपका चाहिए वो 5.5 से लेके 6.0 तक, यानी कि सफिशिएंट होता है, परफेक्ट होता है आपका ग्रो करने के लिए, ठीक है। प्रोपोगेशन, सकर, स्लिप, बच्चा अभी सब बताएंगे, परेशान ना हो, सारा कुछ समझाएंगे, डिटेल में बताएंगे, बहुत सारी चीजें ऐसी डिटेल्स बताएंगे जो आपको शायद पहले ना पता होंगी, ठीक है। 5.5 to 6 are suitable for crop cultivation, ठीक है, क्रॉप कल्टीवेशन के लिए स्लाइटली एसिडिक सॉइल हो और पीएच क्या होना चाहिए आपका साढ़े पाँच से साढ़े साढ़े पाँच से छः, ठीक है, आपका पीएच सफिशिएंट होता है। उसके बाद the soil should have a depth of at least 60 centimetre without any hard pan. जो आपकी डीप है, मतलब सॉइल की जो गहराई है वो कितनी होनी चाहिए, 60 सेंटीमीटर होनी चाहिए। सीधी सीधी अगर बात की जाए तो कह रहा है कि जो आपका फ्रूट है वो कैसा? उसमें कोई हार्ड पैन, माफ करना फ्रूट कह गया मैं, ठीक है, मैं कह रहा हूं जो आपकी सॉइल है उसमें कोई सब सॉइल में हार्ड पैन नहीं होना चाहिए, ठीक है। हार्ड पैन रहेगा तो जो इसकी रूट है जो ज़्यादा नीचे तक जाती हैं वो वहां तक नहीं जा पाएंगी और जो ग्रोथ है इसकी वो अफेक्टेड हो जाएगी, ठीक है। इतनी बात समझ में आई बच्चे? चलिए उसके बाद कह रहा है कि वाटर लॉगिंग, ठीक है, without hard pan, without water logging, water logging condition भी वहां पे आपकी नहीं होनी चाहिए। चलिए, soil should be have low calcium content, और आपकी जो मृदा है वहां पे कैल्शियम का जो कंटेंट है वो भी कैसा होना चाहिए, वो भी वहां पे लो होना चाहिए, ठीक है। इतनी चीजें आपकी वहां पे होनी चाहिए। चलिए अब आगे चलते हैं, बात करते हैं वैरायटी की, ठीक है। वैरायटी कुछ लिमिटेड ही रखी है जो आपको याद रखनी है, इन्हीं वैरायटियों से क्वेश्चंस आपके बनते हैं। किससे? इन्हीं वैरायटियों से आपके क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। देखो क्या कह रहा है कि पाइनएप्पल को कितने, There are many pineapple varieties which are divided into three groups according to Hume and Muller 1904। Hume और मुलर ने 1904 में एक क्लासिफिकेशन दिया था जिसके आधार पर इन्होंने वैरायटीज को तीन भागों में या तीन ग्रुप्स में, भाग में कह रहा हूं, तीन ग्रुप्स में इन्होंने डिवाइड किया है। कौन कौन से ग्रुप हैं? पहला है सायन ग्रुप, दूसरा है क्वीन ग्रुप और तीसरा है स्पेनिश ग्रुप। कौन कौन से? सायन ग्रुप, ठीक है, दूसरा है आपका क्वीन ग्रुप और तीसरा है आपका स्पेनिश ग्रुप, ठीक है। किसने दिया था? ये आपके साइंटिस्ट थे ह्यूम और मुलर 1904 में। कब? 1904 में इन्होंने क्लासिफिकेशन दिया था जिसमें इन्होंने तीन भागों में आपको बांटा गया है। यहां से आपका क्वेश्चन बन सकता है कि जो आपकी वैरायटी है उनको कितने ग्रुप्स में बांटा गया है या किसने इनको ग्रुप्स में क्लासीफाई किया गया है, ठीक है। सर थोड़ा स्लो पढ़ाओ प्लीज, नोट्स भी करना होता है। ठीक है बच्चा, स्लो पढ़ाएंगे तो फिर आ, काफ़ी टाइम लगेगा। चलिए कोई बात नहीं, आप बनाइए, हम आपको धीरे धीरे बता रहे हैं। आप एक काम किया करिए, जब आप लोग पढ़ाते हैं ना तो मैं थोड़ा सा साइड में हो जाया करूंगा, आप स्क्रीनशॉट ले लो। आ, जैसे वैरायटीज हैं आप नहीं लिख पाओगे एक साथ तो आप स्क्रीनशॉट ले लिया करो अपने फ़ोन पे और उसके बाद उसको लिख लिया करो, ठीक है। जो समझने वाली चीज़ें हैं वो मैं आपको समझा देता हूँ। आप इतना सारा मत कंटेंट उतारो, आप जैसे वैरायटीज हैं फटाफट उनके नाम लिख लो, कि साइंटिस्ट ने दिया वो लिख लो, इस तरीके से आप शॉर्ट में बनाओ, ठीक है। चलिए, तो इनको तीन ग्रुप्स में बांटा गया है, सायन ग्रुप, कीन ग्रुप और स्पेनिश ग्रुप, ठीक है। Some cultivars grown commercially in India are giant Q, Q, queen, Mauritius और जलदूप, लखत और चार्लोट और रॉथस्चाइल्ड, ठीक है। ये कुछ वैरायटीज़ हैं जो आपके इंडिया में ज़्यादा कल्टीवेट की जाती हैं। उसमें से ये जाइंट क्यू, क्यू, क्वीन, मारिसस और आपका जलधूप और लखत वाली जो वैरायटी है ये सबसे ज़्यादा आपकी उगाई जाती हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा ये ग्रो कराई जाती हैं, ठीक है। यही इंपॉर्टेंट वैरायटी है जो आपकी क्यू है, जाइंट क्यू है, क्वीन है, ठीक है। ये वाली जो वैरायटीज़ हैं ये बहुत बार एग्जाम्स में पूछी गई हैं, ठीक है। कितनी बहुत बार एग्जाम्स में पूछी गई हैं, तो आप इनको ध्यान रखेंगे ताकि आपसे अगर दोबारा पूछी जाए तो आप उससे कोई गलती ना हो, ठीक है। इतनी बात समझ में आई, किसी को कोई दिक्कत? चलिए आगे चलते हैं, आगे चला जाए, ठीक है। ये आप ध्यान रखेंगे ह्यूम और मूलर को, किसको? ह्यूम और मुलर को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। 1904 यानी कि 1904 आप ध्यान रखेंगे। इन्होंने क्या किया है, इन्होंने जो वैरायटीज हैं उनको तीन भागों में या तीन भागों में, तीन ग्रुप्स में इनको डिवाइड किया है, ठीक है। चलिए इसमें से कौन ग्रुप है? साइन ग्रुप है, क्वीन ग्रुप है और स्पेनिश ग्रुप है। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं, आगे देखते हैं, ठीक है। The varieties of scion and Spanish group are dual purpose, ठीक है। देखो कह रहा है कि साइन ग्रुप की वैरायटी और आपका स्पेनिश ग्रुप की वैरायटी, किसकी? साइन ग्रुप की वैरायटी और स्पेनिश ग्रुप की वैरायटी कैसी होती है? ये वैरायटी बच्चा आपकी डुअल पर्पस है। देखो डुअल पर्पस का मतलब क्या होता है? डुअल पर्पस का मतलब है कि ऐसी वैरायटी जो आप जिनको टेबल पर्पज में इस्तेमाल करें और ऐसी वैरायटी ही जिसको आप प्रोसेसिंग में इस्तेमाल करें, ठीक है। प्रोसेसिंग आप समझ रहे हो, लिखा भी होगा, हाँ देखो लिखा है fresh fruit and canning. Canning तो आप लोग समझते हो ना, ठीक है, कैनिंग आप लोग समझते हो। कैनिंग का मतलब होता है डिब्बाबंदी। डिब्बाबंदी कब की जाती है? जब किसी चीज को हम प्रोसेस करते हैं, ठीक है। नहीं आप देखते हो आजकल मार्केट में हर चीज प्रोसेस होके पैक होके आती है कि घर में बनाने की जरूरत नहीं है, जाओ बाहर से लेके आओ, रेडी टू ईट होता है एक तरीके से कि आप लाओ आराम से खाओ, ठीक है। जैसे कि इससे जूस निकाला जाता है या इसकी स्लाइसेस को काट के वो किया जाता है प्रिजर्व, तो उस तरीके से आपकी प्रोसेसिंग में इस्तेमाल की जाती है, ठीक है। और फ्रेश फ्रूट तो आप समझते ही हो कि फ्रेश फ्रूट का मतलब है कि आप लाए उसको पाइनएप्पल को और फटाफट काटा और खा गए, ठीक है। तो ये आपका होता है टेबल पर्पस या फ्रेश फ्रूट। उसके बाद कह रहा है whereas the variety of queen group are grown exclusively for fresh fruit purpose as they are not suitable for can.
कैनिंग। ये बच्चा जो स्लाइड में लिखा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान रखेंगे। कैसे इंपॉर्टेंट है अब मैं आपको बता देता हूं कि क्वेश्चंस कैसे बनते हैं। ठीक है, क्वेश्चन जो आपके बनेंगे उसमें ये पूछा जाएगा कि कौन से ग्रुप, तीन ग्रुप आपके हैं, तीन ग्रुप किसने दिए ये आपको पता होना चाहिए। उसके साथ साथ कि आपसे जो पूछा जाएगा, पूछा ये जाएगा कि कौन से ग्रुप की वैरायटीज जिनका इस्तेमाल कैनिंग में किया जाता है, तो आप ध्यान रखेंगे साइन और स्पेनिश ग्रुप की वैरायटीज का। अगर आपसे कहा जाए कि कौन से ग्रुप की वैरायटी का इस्तेमाल कैनिंग में नहीं किया जाता है, यानी कि केवल और केवल फ्रेश फ्रूट में किया जाता है, ठीक है, ठीक है, तो किस उसमें किया जाता है, तो आप ध्यान रखेंगे कि फ्रेश फ्रूट में किया जाता है। <laughs> सर यही स्पीड से पढ़ाओ अब आप, बच्चा वो फ्लो रहता है ना, फिर मजा नहीं आता, या तो आप लोग सामने होते तो उसकी बात अलग होती है, ठीक है ना, आप स्क्रीनशॉट ले लिया करो। चलिए, तो आपने ध्यान रखा साइन ग्रुप की, किसकी, साइन ग्रुप और आपका स्पेनिश ग्रुप, ठीक है। देखो इसमें दो टर्म है, साइन और स्पेनिश, तो यहां लिख लो दो। अब ये दो से आप समझ जाओगे कि ये दो क्या है, ये दो कह रहा है कि ये दोनों में इस्तेमाल होती है, प्रोसेसिंग में भी और आपका टेबल में भी। अब बचा क्या, बचा आपका क्वीन। तो क्वीन आप जानते हो, ठीक है, क्वीन होती है महारानी, तो महारानी जो होती है वो भैया टेबल पे ही तो बैठेंगी, ठीक है। तो जब टेबल पे बैठेंगी तो कैसे आपका टेबल पर्पज में इस्तेमाल होता है। बोलो याद हुआ कि नहीं हुआ? ठीक है, हो गया याद, याद हुआ कि नहीं हुआ, हो गया याद, ठीक है। ये है साइन और स्पेनिश ग्रुप, ठीक है, ये है दो, तो दो से दो, दो मतलब दोनों में काम आएंगे, किसमें, टेबल में और कैनिंग में। और ये है क्वीन ग्रुप, तो क्वीन ग्रुप किसमें जाती है, ये भैया महारानी है, तो महारानी लोग तो वैसे भी कहाँ बैठती हैं, कुर्सी पे ही बैठेंगी, तो सीधी बात है, उससे याद कर लो टेबल, ठीक है, ठीक है। चलिए ठीक है, इतना चीज आपको याद हुआ बच्चा, याद हुआ कि नहीं हुआ? बिल्कुल सिंपल सा फंडा है, ठीक है, बिल्कुल सिंपल सा फंडा है, फटाक से याद हो जाएगा, ठीक है। महारानी को सिर्फ कुर्सी पर बिठाए रखना, बाकी दोनों अपने आप दोनों काम करेंगे। चलिए अब आगे चलते हैं, क्वेश्चंस यहाँ से बच्चे बनते हैं, इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि क्वेश्चंस क्यों बनते हैं, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है, कि क्वीन ग्रुप और आपका साइन और स्पेनिश ग्रुप, ठीक है, सीधे सीधे ग्रुप से ही क्वेश्चंस आ जाते हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने यहाँ से देखे हैं, इसलिए मैंने आपको ये चीजें बताई हैं। चलिए अब बात करते हैं प्रोपोगेशन की। किसकी बात करते हैं? बात करते हैं प्रोपोगेशन की।
अब प्रपोगेशन की बात की जाए तो प्रपोगेशन देखो कितने टाइप से होता है। Is mainly propagated by vegetative method, it can be propagated by shoot sucker, ground sucker, slips और क्राउन। कह रहा भैया इतने टाइप से प्रोपोगेशन होता है, कितने टाइप से, ठीक है, कितने टाइप से प्रोपोगेशन हो रहा, लिख रहा है shoot sucker, ground sucker, slips और क्राउन, ठीक है। तो अब इतने टाइप से हो रहा तो अब तो हो गए कंफ्यूज कि सही कौन सा होगा, ठीक है। तो पहले देख लेते हैं अंतर कि इनमें अंतर क्या है, कौन ग्राउंड सकर है, कौन रूट सकर है, कौन सूट सकर है, कौन स्लिप है, कौन सब है, ठीक है। सर आज रात भर आपकी क्लास देखूंगा फाउंडेशन की, बिल्कुल अच्छा है बच्चा, देखो कोई दिक्कत हो, कोई समस्या हो कमेंट करिए, ठीक है, बताना, मैं यहाँ पे आपके डाउट सॉल्व कर दूंगा। चलिए ठीक है, अब आपको मैं एक इमेज दिखाएंगे, उस इमेज से आपकी चीजें होंगी क्लियर। देखो विजुअल है कि नहीं है, विजिबल है कि नहीं है पहले तो ये बताओ, ठीक है, विजिबल है कि नहीं है। चलिए विजिबल है, ठीक। ये आपकी एक इमेज है, ये इमेज आपके सारे डाउट्स क्लियर करेगी। कैसे सारे डाउट्स क्लियर करेगी वो हम आपको अभी बताते हैं। आपको समस्या रहती है कि कौन से स्लिप्स हैं, कौन से क्राउन हैं, कौन से रूट सकर हैं, कौन से सूट सकर हैं, ठीक है। ये तो आपने रट लिया होगा कि पाइनएप्पल का जो प्रोपोगेशन है वो सकर से होता है, ठीक है। लेकिन अब देखो यहां से शुरू करते हैं। ये आपका है क्या, रूट पोर्शन, ये है आपका रूट पोर्शन, ऊपर है आपका सूट पोर्शन, ठीक है। ये आपको दिख रही होंगी लकीरें, ये लिखा है फाइब्रस रूट, ठीक है। अब आपको आइडिया लग रहा होगा कि फाइब्रस रूट कहाँ पे है, ठीक है। ये लिखा है बेसल स्टेम, यानी कि ये वाला जो भाग, ठीक है, ये वाला जो भाग आपको दिख रहा है, कौन सा, ये वाला जो भाग आपको दिख रहा है ना, ठीक है, ये क्या है, ये है आपका बेसल स्टेम, यानी कि तने की बात कर रहा है, ठीक है। उसके बाद ये यहाँ पे जो तने में रूट्स निकल आती हैं उनको हम लोग एडवेंटिशियस रूट्स कहते हैं। आप लोग जानते होंगे, नहीं जानते हो तो हम बता दें, जो तने में रूट्स निकल आती हैं वो कहलाती हैं आपकी एडवेंटिशियस रूट्स, ठीक है। मेन स्टेम आपका ये है जो ऊपर है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई, ठीक है। उसके बाद ये जो साइड में एक सकर्स निकला है, ठीक है, साइड में क्या निकला है, साइड में सकर निकला है, यानी कि जो सॉइल में आपका है, मिट्टी के अंदर है, वो है आपका ग्राउंड सकर। क्या है, जो आपका सकर मिट्टी के अंदर है या मिट्टी के अंदर से निकला है वो है आपका ग्राउंड सकर। तो आपको एक चीज क्लियर हुई कि ग्राउंड सकर क्या है। उसके बाद तने से अगर दूसरा सकर निकला है तो ये है आपका एरियल सकर। क्या है, ये है आपका एरियल सकर, ठीक है।
ठीक है, चलिए उसके बाद आगे देखते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं, ये आपकी लीव्स हैं, ये देखो लिखा है बच्चा, ठीक है, ये आपकी लीव्स होती हैं। उसके बाद ये आपका फ्रूट है, ठीक है, क्या है, ये आपका फ्रूट है। और यहां पे देखो ये एक सकर्स निकला है, ठीक है, क्या निकला है, ये देखो सकर्स निकला है, निकला है, आपको दिख रहा होगा, ठीक है, अब शायद आपको विजुअल हो गया होगा। ये यहाँ पे सकर्स निकला है, इसको बोलते हैं स्लिप। क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं स्लिप्स। और जो सबसे ऊपर निकला है इसको बोलते हैं क्राउन, ठीक है, क्या जो सबसे ऊपर है उसको बोलते हैं क्राउन। तो I think अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि सकर्स कहां पे निकलते हैं, ठीक है, सकर्स कहां पे निकलते हैं, स्लिप्स कहां पे निकलते हैं, लीफ कहां पे होती हैं, ठीक है, आपका ग्राउंड सकर कहां उस पे होते हैं, एरियल सकर कहां पे होते हैं। तो ये चीजें आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है, इतनी सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अब ये दूसरी बात करते हैं बच्चे कि इसमें जो प्रोपोगेशन होता है, क्या इसमें जो प्रोपोगेशन होता है वो आपका इन सारे जो भी मेथड जो भी दिख रहे हैं आपको, क्राउन है, स्लिप है, सकर है, ग्राउंड सकर है, सबसे हो जाता है, ठीक है, किससे, सबसे हो जाता है। लेकिन सब में थोड़ी थोड़ी समस्याएं हैं। समस्याएं कैसी हैं कि किसी में जल्दी होगा, किसी में कम होगा, ये थोड़ी समस्याएं रहती हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हम आ, अगर एरियल सकर लेंगे तो उससे हमारा प्लांट नहीं तैयार होगा, या हम क्राउन पोर्शन लेंगे तो उससे हमारा प्लांट्स नहीं तैयार होगा, ठीक है। दूसरी चीज एक ये यहाँ पे लिखा है मल्टीपल फ्रूट, ठीक है, मल्टीपल फ्रूट का मतलब पता है क्या है, ठीक है, ठीक है, मल्टीपल फ्रूट्स का मतलब है कि ये देखो इसमें छोटे छोटे, आपने पाइनएप्पल देखा होगा तो छोटे छोटे आई स्पॉट्स से दिखते हैं, दिखते हैं ऐसे करके, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये कई सारे छोटे छोटे फ्रूट से मिलके एक बड़ा फ्रूट बना होता है, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से ये इसको मल्टीपल फ्रूट्स कहा जाता है। और मल्टीपल फ्रूट्स के साथ जब इसमें कई सारे फ्रूट्स मिल गए तो इसका नाम दिया बदल। क्या नाम दिया बदल, और क्या नाम हो गया अब मुझे आप, आप लोग कमेंट करके बताओ कि जो फल का प्रकार है यानी कि जो फ्रूट टाइप है पाइनएप्पल का, उसको क्या कहते हैं, ठीक है। जल्दी से कमेंट करो और बताओ फ्रूट टाइप ऑफ पाइनएप्पल क्या कहते हैं, ठीक है। जल्दी से बताओ फ्रूट टाइप ऑफ पाइनएप्पल क्या कहते हैं। चलिए जल्दी से बताओ फ्रूट टाइप ऑफ पाइनएप्पल किसे कहते हैं, फटाक से।
ठीक है, चलिए जल्दी बताओ। तो ये चीजें आपको समझ में आ गई, स्लिप कहाँ पे निकलता है, क्राउन कहाँ पे निकलता है, एरियल सकर कहाँ पे निकलते हैं और उसके साथ साथ आपके ग्राउंड सकर कहाँ पे निकलते हैं। Sir I guess ground sucker is mostly practice. बिल्कुल नहीं बच्चा, ग्राउंड सकर भी प्रैक्टिस किए जाते हैं, उसके साथ साथ एरियल सकर भी आपके प्रैक्टिस किए जाते हैं। ठीक है, ग्राउंड सकर, एरियल सकर दोनों जो आपके सकर हैं, यानी कि यहां से जो निकले हुए हैं, ठीक है, वो आपके सबसे ज्यादा यूटिलाइज किए जाते हैं। क्यों? क्योंकि वही ज्यादा फास्ट ग्रो करते हैं। ठीक है, मयंक भास्कर का कमेंट आया है, उसके बाद भूमिका का आया है सोरोसिस। ठीक है, आपका जो फ्रूट टाइप होता है वो सोरोसिस होता है, बिल्कुल सही बात है बच्चा। ठीक है, क्या होता है? सोरोसिस होता है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो पाइनएप्पल के फल का प्रकार है वो क्या है, वो आपका सोरोसिस है। ठीक है, बहुत अच्छी बात। सर ये क्लाइम नॉन क्लाइमेट्रिक है? हाँ बच्चा, बिल्कुल नॉन क्लाइमेट्रिक है। आपका जो पाइनएप्पल फ्रूट होता है वो नॉन क्लाइमेट्रिक होता है। कैसा? नॉन क्लाइमेट्रिक होता है। ठीक है, नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट होता है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि इसमें दिक्कत क्या होती है, ये आपके तोड़ने के बाद क्या होगा, पक तो जाता है, लेकिन इसमें जो शार्प राइज है किसमें, रिस्पायरेशन में, वो नहीं होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, एरियल में, सर ये एरियल फर्स्ट टाइम सुना, एरियल क्या होता है? अच्छा ये एरियल सकर, बहुत सारी चीजें हैं बच्चा, अभी फर्स्ट टाइम सुनोगे, ठीक है, बहुत सारी चीजें हैं जो फर्स्ट टाइम सुनोगे, ठीक है, बहुत सारी चीजें हैं। सर एग्जाम में मोस्टली क्या पूछता है? एग्जाम में पूछने को तो बच्चा कहो आपसे सोरोसिस ही पूछ ले, ठीक है, आपसे कहो पूछ ले कि प्रोपोगेशन किससे होता है, तो एग्जाम में तो कुछ भरोसा नहीं कर सकते हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये तो मैं आपको बता रहा हूं ताकि आपको नॉलेज हो, आप किसी को जब एक्सप्लेन करना चाहें तो उसको आप बता सके, ठीक है। आप एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स हो, सिर्फ यहां तक सीमित मत रहो कि हमको बस रट लिया चार क्वेश्चन और हमको याद हो गए काम खत्म, बस नहीं, आपको जानकारी भी होनी चाहिए ताकि आपसे अगर कोई पूछे तो आप बता सको, ठीक है बच्चे। चलिए अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो पूछा जाएगा उसमें ना एरियल सकर आपको लिखा मिलेगा ना आपको ग्राउंड सकर लिखा मिलेगा, ठीक है। जो लिखा मिलेगा वो सिर्फ लिखा मिलेगा सकर, ठीक है, कि प्रोपोगेशन किससे होता है, सकर से या रनर से, ठीक है। तो बच्चे हो जाते हैं कंफ्यूज, वो मार देते हैं रनर और हो जाता है खेल खराब, ठीक है। तो होता किससे? होता सकर से। अब होता क्यों है ये हम आपको बताएंगे कि सकर ही क्यों, why not crown, why not slips, ठीक है।
Questions in exam mostly can't be predicted in case of agriculture. ठीक है बच्चा, एग्रीकल्चर छोटा सब्जेक्ट नहीं है, बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। ठीक है, आप क्या छोड़ोगे क्या पढ़ोगे उसमें आप कुछ कर नहीं सकते। चलिए, एग्जाम्स में जो क्वेश्चन पूछेगा उसमें जो सही आंसर है वो आपका सकर होगा, सीधे सीधे आपको सकर ऑप्शन में मिलेगा। अब मैं आपको ये बताता हूं कि सकर ही क्यों, ठीक है, सकर ही क्यों प्रोपोगेट किया जाता है सकर से। क्राउन से भी तो कर सकते हैं, स्लिप से भी तो कर सकते हैं, इनसे प्रोपोगेशन होता भी है। ठीक है, तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि सकर ही क्यों। देखो, अब हमने सकर्स की बात कर रहे हैं। Sucker are the those shoot arising either from the leaf axil on the main stem below the fruits और from the base of the plant. कह रहा है ये लीफ एक्सिल से निकलते हैं, फ्रूट के नीचे निकलते हैं, और कहां पे <coughs> और आपके निकलते हैं बेस ऑफ द प्लांट, यानी कि जो प्लांट का बेस है वहां से निकलते हैं। स्ट्रॉबेरी रनर, हाँ बिल्कुल सही बात है बच्चे। ठीक है, नियर द ग्राउंड, कहाँ? ग्राउंड के पास में, और किसके? बेस ऑफ द प्लांट, यानी कि प्लांट के बेस पे। ठीक है, the suckers are preferable for the planting since the plants bear first crop earlier than slips in 14 to 18 month. देखो जो कारण है वो सबसे बड़ा कारण ये है कि आपका जो पहला प्लांट है, कितने, जो आपकी पहली क्रॉप है, ठीक है, जो आपकी पहली क्रॉप है, जब आप सकर्स लगाएंगे, विजुअल है ना बच्चा, ये कलर दिख रहा है कि चेंज कर दे, ठीक है, जो आपकी पहली क्रॉप है वो 14 से 18 मंथ, ठीक है, 14 से 18 मंथ में आपकी पहली क्रॉप आएगी। तो नॉर्मली लगभग 18 महीने का मतलब समझ रहे हो आप, डेढ़ साल, ठीक है। और अगर ये सबसे कम समय है, क्या ये सबसे कम समय है पाइनएप्पल की पहली क्रॉप को लेने का, ठीक है, पाइनएप्पल की पहली क्रॉप को लेने का सबसे कम समय है। तो भैया मैंने आपको बताया है कि आप वही टेक्निक्स वही चीजें अपनाएंगे जिसमें क्या हो, जिसमें आपको लगे कि ये चीजें हमारी, ठीक है, ठीक है, तो हमारी चीजें क्या हो जिसमें आपको आसानी हो और कम समय में चीजें अच्छी हो। तो सबसे बढ़िया जो कारण है, क्यों? क्योंकि ये 14 से 18 महीने में आपका पहली क्रॉप तैयार हो जाती है। ये सबसे कम समय है जो सबसे ज़्यादा सकर में लगता है। तो आप इस बात का ध्यान रखेंगे कि सकर का इस्तेमाल इसीलिए किया जाता है ताकि जो प्लांट की आपकी ग्रोथ है वो कैसी रहती है, वो आपकी फास्ट रहती है as compare to other system जो भी है, चाहे वो आपका सकर्स चाहे वो आपका स्लिप्स हो या आपका क्राउन हो, ठीक है। आप घर पे लाते हो ना पाइनएप्पल, लाने के बाद ऊपर उसमें क्राउन लगा हुआ आता है। अगर आप क्राउन को निकाल के उसकी लीफ हटा के थोड़ी सी नीचे की और उसको अगर आप प्लांट कर देंगे ना तो वो भी आपका ग्रो कर जाएगा, ठीक है। वो आराम से ग्रो करेगा, उसमें रूट डेवलपमेंट होगा, फ्रूट भी आएगा। लेकिन कब आएगा? वो आएगा बीस, बीस महीने के बाद। कब? 20 महीने के बाद। चलिए आगे देखते हैं, स्लिप की बात करते हैं। द स्लिप और द गिल्स, ठीक है, स्लिप और द गिल्स, इनको क्या कहते हैं? गिल्स भी कहते हैं। Are the shoot borne on fruiting stem, किसमें? जहां पे आपका फ्रूट्स लगा होता है, ठीक है, उसी फ्रूटिंग स्टेम में, किसमें? उसी फ्रूटिंग स्टेम में क्या होता है? फ्रूटिंग स्टेम में ही आपका ग्रो करता है, ठीक है। Shoots arising from immediately below the fruits, ठीक है, कैसे? फ्रूट के बिलो, बिल्कुल इमीडिएटली, ठीक है, इमीडिएटली फ्रूट के नीचे लगा होता है। Plants from the slips give large size fruit through late in production, that is 20 to 22 months of for the first crop. कह रहा है कि भैया सकर्स में हमको कितने 14 से 18 महीने में अपनी पहली क्रॉप मिल रही थी, मिल रही थी, लेकिन जब हमने स्लिप का इस्तेमाल किया, स्लिप आप समझ रहे हो ना, भूल तो नहीं गए, ठीक है, स्लिप आप समझ रहे हो, भूल तो नहीं गए। ये है स्लिप, कहां पे हमने अभी बताया कि फल के नीचे और मेन स्टेम जिस पे फ्रूट लगा है उस स्टेम पे निकलती है, ठीक है। तो ये आपकी स्लिप है। स्लिप से जब आप लगाते हैं तो आपके कितने 20 से 22 महीने में आपकी पहली क्रॉप आती है। कितने महीनों में? 20 से 22 महीनों में आपकी पहली क्रॉप आती है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। और जब हम सकर का इस्तेमाल कर रहे थे तब हमें 14 से 18 महीने ही लगे। तो भैया कितने महीने का अंतर आ गया? 6 महीने का अंतर आ गया। 6 महीने एग्रीकल्चर में एक बहुत बड़ा समय होता है, होता है कि नहीं होता है? आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, ठीक है। 6 महीने क्या होता है एग्रीकल्चर में बहुत बड़ा समय होता है, तो जिसकी वजह से क्या करते हैं, स्लिप्स को प्रेफर्ड नहीं करते हैं और क्या करते हैं, हम सकर्स को प्रेफर्ड करते हैं। बोलो इतनी बात समझ में आई, आई कि नहीं आई? ठीक है, आगे चलें, चलिए आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि आगे क्या है। आगे है क्राउन, ठीक है। Crown are the often used as a propagating material in Q variety because it is shy suckering habit. कह रहा है एक प्लांट में एक ही फ्रूट, हाँ बच्चा एक प्लांट में एक ही फ्रूट आता है, ठीक है।
पाइनएप्पल में आपके एक प्लांट में एक ही फ्रूट आता है, ठीक है। देखो क्राउन की बात करते हैं तो यहाँ पे दो चीजें आपके लिए हैं। आपके लिए पहली चीज है कि जो वैरायटी आपकी क्यू है, कौन सी वैरायटी? क्यू वैरायटी है, वो किससे प्रोपोगेट की जाती है? वो प्रोपोगेट की जाती है आपके क्राउन से। क्यों प्रोपोगेट की जाती है, अब उसका कारण समझिए कि ये कह रहा है because it is shy suckering habit, यानी कि जो क्यू वैरायटी है वो साई का मतलब समझ रहे हो, शर्मीला होना, ठीक है। शर्मीले का मतलब यहां उससे नहीं है, वो शर्माहट से मतलब नहीं है, यहां पे शर्मीले का मतलब है कि इस वैरायटी में जो आपके सकर्स निकलते हैं वो बहुत कम निकलते हैं। कितने? बहुत कम निकलते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि हम अब इसमें जब सकर्स निकल नहीं रहे हैं तो भैया कोई दूसरा मेथड तो अपनाना ही पड़ेगा। अपनाना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? बोलो, बात समझ में आई बच्चों? अपनाना पड़ेगा ना। तो इस वजह से साई सकरिंग हैबिट का मतलब है कि इसमें सकर्स का कम बनना, या ये ऐसी प्रजाति है जिसमें आपके सकर्स जो हैं बहुत कम बनते हैं या ना के बराबर बनते हैं, इसलिए इसको साई सकरिंग हैबिट कहा जाता है। These are late fruiters and take about 20 to 24 month. ये कितना समय ले रहे हैं भैया? ये ले रहे हैं 20 से 24 महीने का। पहली क्रॉप आपकी जब तैयार होगी तो कितना समय लगेगा? तो समय लगेगा 20 से 24 महीने। हो गया ना ज्यादा टाइम, सबसे कम समय सकर्स में, ठीक है। समय बच्चा किसी का याद रखना ना रखना, लेकिन सकर्स का समय जरूर याद रखना, ठीक है, कि सकर्स का जो टाइम है वो पहली क्रॉप आने का वो 14 से 18 महीने का आपका होता है, ठीक है। बाकी आपको कुछ याद रहे ना रहे, इनका क्राउन का स्लिप्स का याद रहे ना रहे चलेगा, लेकिन सकर्स का आप ध्यान रखना। और दूसरी चीज, यहां से ये क्यू वैरायटी को आपको ध्यान रखना है कि क्यू वैरायटी का प्रोपोगेशन किससे किया जाएगा, तो आपको बताना है क्राउन से किया जाएगा। क्यों किया जाएगा उसका कारण मैंने आपको बता दिया है, इसलिए किया जाएगा। बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्यू जब जब पाइनएप्पल है तो पाइनएप्पल का प्रोपोगेशन सकर से ही किया जाएगा, और अगर उन्होंने स्पेशली पूछ लिया क्यू से रिलेटेड क्यू वैरायटी का किससे कर रहे हैं, ठीक है, तो फिर आपका दिक्कत हो गया, दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। ये तो बहुत हो गया, क्या बहुत हो गया? हाँ टाइम, ठीक है, 20 से 24 महीने बहुत ज़्यादा समय होता है, तो आप ध्यान रखेंगे क्यू वैरायटी हम प्रोपोगेट करते हैं क्राउन से, क्योंकि क्राउन जो इसमें बियरिंग हैबिट है सकर्स की वो कैसी होती है, बहुत ना के बराबर होती है या बहुत कम होती है, यानी कि साई सकरिंग हैबिट है, जिसकी वजह से हमें इसको क्राउन से प्रोपोगेट करना पड़ता है। चलिए इतनी बात समझ में आई, सारा कुछ क्लियर है, ठीक है ना, सारा कुछ क्लियर, अभी तक कोई समस्या नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं, बात करते हैं प्लांटिंग की।
किसकी बात करते हैं? प्लांटिंग की। कह रहा है कि use sucker five to seven hundred gram, कह रहा है कि सकर्स का जो साइज है वो 500 से 700 ग्राम, ठीक है। मयंक पूछ रहे हैं सर, सर इसको बाइनियल क्रॉप कहते हैं ना? देखो बच्चा, हाँ ये बाइनियल आपकी क्रॉप है, ठीक है। बाइनियल दो बरसी, बाइनियल का आप इसको पेरेनियल में भी काउंट कर सकते हैं, क्योंकि इससे जब आप क्रॉप लगाते हैं ना तो 4-5 साल तक आप इससे क्रॉप ले सकते हैं, ठीक है। तो बाइनियल में तो कंसीडर करेंगे बिल्कुल, क्योंकि ये एनुअल क्रॉप में नहीं आती है, ठीक है, ठीक है। ये आपकी बाइनियल और पेरेनियल में कंसीडर होगी। अगर आप रेटून लेंगे तो आपकी पेरेनियल में कंसीडर होगी, नहीं तो आपकी बाइनियल में कंसीडर होगी। चलिए अब बात करते हैं सकर्स की। किसकी? सकर्स की बात करते हैं। तो सकर का जो साइज है वो आपका 500 से 750 ग्राम का होना चाहिए, और अगर आप स्लिप ले रहे हैं तो आपका 350 से 450 ग्राम होना चाहिए, ठीक है। 350 से 4.5 ग्राम आपका होना चाहिए, ठीक है। चलिए, कह रहा है कि pineapple suckers are allowed to dry at least for thirty five to thirty to thirty five days. कह रहा है कि जो आप सकर्स निकाले हैं उनको क्या करिए, थोड़ा सा उनको सुखाइए। कैसा? उनको थोड़ा सा सुखाइए, ठीक है। धूप में नहीं बच्चा, धूप में नहीं सुखाना, धूप में सुखा दोगे तो खत्म हो जाएगा। मतलब उसकी नमी को थोड़ा सा कम करना है बिफोर प्लांटिंग, प्लांटिंग से पहले थोड़ा सा सुखाना है। ये आपकी नॉलेज के लिए, ये आपसे क्वेश्चन यहाँ से नहीं पूछेगा। क्वेश्चन आपसे जो पूछेगा वो सकर और स्लिप के वेट से पूछेगा, ठीक है। किससे पूछेगा? सकर और स्लिप के वेट से पूछेगा। चलिए उसके बाद to facilitate better rooting it is necessary to strip off the scale leaves from the basal portion of the planting material. यानी कि जो आपका सकर है, क्या जो आपका सकर है, ठीक है, जो आपका सकर है, ये सकर मान लो आपने लिया, तो इसके जो नीचे वाली ये वाली लीव्स हैं, ये वाली, ठीक है, ये वाली लीव्स को क्या करते हैं, ये वाली लीव्स को हटा देते हैं। सारी लीव्स नहीं हटानी है, नीचे की कुछ लीव्स को क्या करना है, हटा देना है, ताकि क्या हो, ताकि वहां पे आपकी रूटिंग जो है वो डेवलप हो सके, एक अच्छी तरीके से रूट सिस्टम वहां पे डेवलप हो सके, ठीक है। बात समझ में आई? बात समझ में आई इतनी बच्चा? ठीक है। क्या कर रहे हैं, scaly leaves from the basal portion, यानी कि नीचे का जो पोर्शन है वहां से रूट्स आप उसकी हटा सको। Of the planting material. Give a slanting cut to the suckers before planting and dip in mancozeb, ठीक है। कह रहा है कि उससे पहले एक आपको स्लांट कट लगाना है, ठीक है। कैसा स्लांट कट आप जानते हो कि नहीं जानते हो, ये बताओ। स्लांट कट आप जानते हो कि नहीं जानते हो, ठीक है।
स्लांट कट हमेशा बच्चा ऐसे तिरछा लगाया जाता है। आप जब कटिंग काटते हैं तो कटिंग में ऊपर वाले पोर्शन को जब तिरछा काटते हैं तो ये तिरछा काटने वाला कट होता है, इसको स्लांट कट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्लांट कट बोलते हैं, ठीक है। स्लांट कट के फायदे क्या होते हैं ये समझ लो। एक तो जब आप कोई मटेरियल प्रोपोगेटिंग मटेरियल लगा रहे होते हैं और उसमें स्लांट कट काटते हैं तो स्लांट कट काटने से होता क्या है कि एक तो इस पर अगर डायरेक्ट सनलाइट पड़ेगी, ठीक है, तो हमेशा ये सनलाइट जिधर से आएगी उसके विपरीत साइड लगाया जाता है, यानी कि सनलाइट का जो है वो लाइट इसके बैक साइड से पड़े, ना कि इसके फ्रंट साइड से पड़े। तो उसका कारण क्या होता है कि यहाँ से ये अगर जब तक इसमें वो होगा क्या, जब तक इसमें रूटिंग आएंगी या ग्रोथ आएगी तब तक ये धीरे धीरे थोड़ा बहुत सूखना स्टार्ट होता है, ठीक है। दूसरी चीज़ है कि अगर बारिश हो, ठीक है, अगर बारिश हो तो बारिश का पानी यहाँ स्टेगनेट ना हो, पड़े और निकल जाए। क्यों? अगर बारिश का पानी या वैसा पानी आपने डाला, अगर वहाँ पे स्टेगनेट हो गया तो वहाँ पे फंगल अटैक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फंगल अटैक होने लगता है और यहाँ पे फंगस डिजीज डेवलप हो जाएंगी। इन सारी चीज़ों को देखते हुए ये स्लांट कट लगाया जाता है। ये स्लांट कट के फायदे होते हैं। आप कोई भी कटिंग काटेंगे, अगर आप कटिंग लगा रहे हैं तो नीचे वाला कट आपका फ्लैट होता है, मतलब सीधा होता है एकदम, और स्लांट कट हमेशा तिरछा लगाया जाता है, एक एंगल पे लगाया जाता है, ठीक है। बिल्कुल सर, लाइक अ रोज, हाँ रोज में भी जब हम कटिंग से लगाते हैं तो उसमें ऊपर वाले हिस्से को तिरछा काटते हैं, वो सारी क्रॉप में फॉलो होगा। ये एक प्रोसेस है। स्लांट कट क्यों लगाया जाता है ये मैंने आपको बताया कि उसके ये फायदे हैं, जिन फायदों की वजह से हम ये स्लांट कट इस्तेमाल करते हैं। इतनी बात समझ में आई? चलिए ठीक है। ये मैनकोजेब आपको मालूम है कि मैनकोजेब क्या है। मैनकोजेब एक फंजीसाइड है, ठीक है। फंजीसाइड में इसलिए डिप करते हैं ताकि क्या जो आपके कोई फंगल डिजीज का अटैक ना हो और आपका प्लांट सुरक्षित रहे। या कार्बेंडाजिम, ये दोनों फंजीसाइड हैं, मैनकोजेब और कार्बेंडाजिम आपके दोनों फंजीसाइड हैं। इनमें से डिप करके हम प्लांट कर देते हैं ताकि फंगल अटैक ना हो। अगर सीजन की बात की जाए तो जो जुलाई से लेके सितंबर, यानी कि जो रेनी सीजन है वो सबसे बढ़िया होता है। Yes sir, basically to release any material from the point, हाँ ये भी बात है, ठीक है। चलिए, तो अगर सीजन की बात की जाए तो जुलाई और सितंबर, जुलाई से लेके जो सितंबर का महीना है सबसे बढ़िया होता है, ठीक है। क्या होता है? सबसे बढ़िया मंथ होता है आपके प्लांटिंग के लिए। हाँ, आप इसको ट्रीटमेंट में भी कंसीडर कर सकते हो कि ये आपको ट्रीटमेंट दिया जाता है, एक प्री ट्रीटमेंट होता है, प्री प्लांटिंग ट्रीटमेंट जिसको बोलते हैं, वहां से आपके क्वेश्चंस बनते नहीं है। अगर आपको पढ़ना है तो बता दिया जा सकता है।
हर क्रॉप में जिसमें भी प्रोपोगेशन या जो भी आप प्लांटिंग करते हैं तो उसमें आपको प्री ट्रीटमेंट करना होता है। तो प्री ट्रीटमेंट में कुछ फंजीसाइड, अगर यहाँ पे वहाँ पे कोई टर्माइट की प्रॉब्लम है तो उसके लिए पेस्टिसाइड वगैरह वगैरह वहाँ पे यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये था आपका प्लांटिंग। अब बात करते हैं स्पेसिंग की। किसकी? Plants in double row either in beds और in trenches with the plants into the second row set in the middle of the plants. कह रहा है भैया दो रो लगाएंगे, दो रो लगाएंगे, दोनों रो में जो प्लांट्स लगेंगे, ठीक है, दोनों रो में जो प्लांट्स लगेंगे, जैसे यहाँ यहाँ प्लांट्स लगे, लेकिन जो दूसरी वाली रो का प्लांट्स है वो एक दूसरे के क्या सामने नहीं होगा, ठीक है। कैसा इनका इनके बीच में होगा, यानी कि कैसे जिग जैग फॉर्म में आपकी प्लांटिंग होगी एक तरीके से, ठीक है। दोनों प्लांट्स दो रो में लगेंगे लेकिन एक दूसरे के सामने नहीं आएंगे। देखो सामने आने से क्या है, ये जब ग्रोथ करेगा तो यहाँ ऐसे ग्रो करेगा, और यहीं अगर आपका प्लांट्स लगा होगा तो ये भी ऐसे ग्रो करेगा, दोनों एक दूसरे से दिक्कत करेंगे। तो जब दोनों सामने नहीं होंगे तो यहाँ ये वाला अपना इधर से ऐसे करके ग्रो कर लेगा, तो स्पेस जो है ना वो मेंटेन हो जाएगा सबके लिए, ठीक है। क्या हो जाएगा? सर मेरे कॉलेज में horticulture में एक बार बैक आ गई थी, कोई बात नहीं, अब तो क्लियर है ना। सर स्पेसिंग की फर्स्ट टाइम लाइन इंपॉर्टेंट है क्या? नहीं, ये मैं आपको समझा रहा हूं, आपको जो स्पेसिंग याद रखनी है वो ये 90 सेंटीमीटर ये याद रखनी है, ठीक है। अब मैं ये लाइन आपको समझा रहा हूं कि आपको कैसे प्लांटिंग करनी है। अगर मान लो इनकेस आपको किसी को बताना पड़े, समझाना पड़े कि प्लांटिंग कैसे करते हैं, वो आपके ये प्लांटिंग का डायाग्राम ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट है वो आपकी स्पेसिंग इंपॉर्टेंट है, ठीक है। किसकी? वो आपकी स्पेसिंग इंपॉर्टेंट है कि किस स्पेसिंग पे हम लगा रहे हैं। तो कह रहा है spacing between two trenches will be 90 centimetre and row to row spacing in the same bed per trench will be 60 centimetre. कह रहा है प्लांट से प्लांट्स की आपकी 90 सेंटीमीटर रहेगी और रो से रो की आपकी 60 सेंटीमीटर रहेगी। एंड प्लांट स्पेसिंग, थोड़ा गड़बड़ हो गया, रुकना बच्चा, ठीक है। देखो कह रहा है कि जो दो ट्रेंचेस बनाएंगे या आप जो दो लाइनें बनाएंगे उन लाइनों की दूरी आपकी 90 सेंटीमीटर रहेगी, ठीक है। कितनी रहेगी? 90 सेंटीमीटर रहेगी। उसके बाद जब आप रो बनाएंगे, ठीक है, सेम बेड पे, किस पे? सेम बेड पे जब आप रो बनाएंगे, सर कोई मेथड यूज कर सकते हैं इसमें बच्चा? इसमें आपको स्क्वायर सिस्टम, रेक्टेंगुलर सिस्टम, इसको इसमें आपको कोई इस्तेमाल नहीं करना है। इसमें आप नॉर्मली वैसे सिस्टम इस्तेमाल करते हैं जैसे आप सीरियल पल्सेस यानी कि एग्रोनॉमी की क्रॉप्स के लिए करते हैं, ठीक है। तो जो आपकी रो की स्पेसिंग है वो आपकी 60 सेंटीमीटर रहेगी और प्लांट की स्पेसिंग आपकी 30 सेंटीमीटर रहेगी और जो ट्रेंच की स्पेसिंग रहेगी वो 90 सेंटीमीटर रहेगी। तो इसलिए जो अब आपसे पूछा जाता है तो 90 गुणा 60 गुणा 30 आपको लिखा मिलता है, ठीक है। स्पेसिंग जब आप पढ़ते हैं तो आपको 90 गुणा 60 गुणा 30 लिखा मिलता है। वो बच्चा आपका जेनेटिक्स का पोर्शन है सर्टिफाइड और फाउंडेशन सीड की, जब आप आइसोलेशन डिस्टेंस पढ़ रहे होते हैं तो उसमें पूछा जाता है। बच्चा एग्रीकल्चर का कंटेंट आपको बहुत कम मिलता है यूट्यूब पे, अगर मिलता भी है तो वो उतना ऑथेंटिक नहीं है, ठीक है। आप पढ़ते रहिए, यहाँ से मेहनत करते रहिए, आपका जरूर सिलेक्शन होगा। अब बात करते हैं फ्लावरिंग की। किसकी? फ्लावरिंग की। One of the major impediments in successful cultivation of pineapple is create the flowering behavior even after 15 to 18 month of the growth under ideal management. कितने? 15 से 18 महीने में क्या होता है? 15 से 18 महीने में। देखो आपकी क्रॉप उसमें आ रही थी 16 से कितने उसमें, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है आपकी किस पे, ये डिपेंड करता है आपकी क्लाइमेट पे, वैरायटीज पे और आपके प्रोपगेटिंग मटेरियल पे, ठीक है। लगभग लगभग आपके किसमें 15 से, हाँ ठीक है, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि दूसरी एक सबसे बड़ी समस्या इसमें ये है, ठीक है, दूसरी जो सबसे बड़ी समस्या है, कह रहा है less than 40 to 50% of the plants normally flower leading to overlapping of operation and irregular supply of fruit. देखो कह रहा है कि जो फ्रूट्स हैं इसके, उसमें एक साथ फ्लावरिंग और फ्रूटिंग नहीं आती है। कैसी? एक साथ फ्लावरिंग और फ्रूटिंग नहीं आती है, थोड़े में आएगी, नहीं आएगी, किसी और में आएगी, इस तरीके से ओवरलैपिंग होती है, ठीक है। कह रहा है 40 से 50% आपके प्लांट्स हैं जो नॉर्मली फ्लावर्स प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया कि इसमें वेरिएबिलिटी आती रहती है, तो इसको अब वेरिएबिलिटी आएगी तो अब आपकी जो कैनिंग इंडस्ट्री है उसमें क्या हो जाएगा, सप्लाई आपकी जो है वो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो उसको ठीक करने के लिए क्या करते हैं, उसको ठीक करने के लिए हम इसमें स्प्रे करते हैं किसका, to achieve uniform flowering in pineapple N A A in the form of Planofix. Planofix एक आपका केमिकल है, कौन सा केमिकल, एन ए ए है, जिसका ट्रेड नेम है आपका प्लानोफिक्स। ट्रेड नेम का मतलब है कि ये प्लानोफिक्स के नाम से मार्केट में बिकता है, ना कि एन ए ए के नाम से, ठीक है। जो केमिकल होता है वो आपका एन ए ए होता है, 10 से 20 पीपीएम और a mixture of 10 ppm of ethephon यानी कि ईथरल जिसमें आपका एथिलीन आपका होता है। ठीक है, चलिए उसके साथ 2% यूरिया और 0.45% sodium carbonate may be poured 50 ml at the heart of the plants 15 to 16 month after planting on a clean sunny day. कह रहा है कि जो आपका प्लांट है, ठीक है, जो आपका प्लांट्स है यानी कि जो मेन पोर्शन है, हार्ट पोर्शन है, क्राउन जहां से आपका क्राउन डेवलप हो रहा है, ठीक है, उसी पोर्शन पे क्या करना है आपको 50 एम एल ये वाला सोल्यूशन बना के उस पर पोर करना है, ताकि क्या हो सके, ताकि यूनिफॉर्म जो यूनिफॉर्म राइपनिंग है वो डेवलप हो सके। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। चलिए अब बात करते हैं हार्वेस्टिंग की। तो plants generally flowers 12 month after planting. ठीक है, ये वेरिएबल हो सकते हैं, यहाँ से आपसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा कितने महीने में फ्लावरिंग आती है। मैंने आपको बताया कारण कि उसमें वेरिएबिलिटी है फ्लावरिंग में। From February to April the fruit take about 135 से 165 यानी कि 135 to 165 days to mature and ripen, यानी कि मैच्योर और राइपन होने के लिए कितना 135 से 165 दिन लगते हैं। The fruit ripens from June to September depending on the variety in our states. ठीक है, जून से सितंबर तक फ्रूट मैच्योर होते हैं, ये डिपेंड करते हैं वैरायटी पे और आपकी कंडीशन पे, यानी कि क्लाइमेटिक कंडीशंस पे। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। चलिए अब आगे जो देखते हैं इंपॉर्टेंट चीज है, ये है आपकी ratoon crop. Ratoon crop is common in pineapple. After the harvest of first crop all the suckers born on the plant should be removed leaving only one sucker. कह रहा है कि हमने क्रॉप को हार्वेस्ट कर लिया, हार्वेस्ट करने के बाद हमने क्या किया, सारे सकर्स को रिमूव कर दिया, जितने सकर्स हमारे उस प्लांट में थे वो सारे सकर्स हमने वहां से रिमूव कर दिए, सिर्फ एक सकर को छोड़ के। ठीक है, उसी सकर पे हम क्या करेंगे, रेटून क्रॉप आपकी लेंगे। Only one sucker on the mother plants. Similarly all the slips should be removed, then the plants are fertilized, irrigate and earthen up so that plant good have encourage the ratoon crop. कह रहा सारे सकर्स हटा दिए, स्लिप्स हटा दिए, सब कुछ हटा दिया, सिर्फ एक सकर को छोड़ के। उसी को हमने बढ़िया फर्टिलाइजर दी, इरिगेशन दिया, ताकि उसी से हम क्या कर सकें, उसकी बढ़िया ग्रोथ लेके हम नया फ्रूट उस पर डेवलप कर सकें। ठीक है, तो अब जो याद रखने वाली चीज है वो याद रखने वाली चीज ये है कि crop is retained like this for 4 to 5 year. ठीक है, कह रहा है कि जो आपकी रेटूनिंग है वो आप 4 से 5 साल तक ले सकते हैं। कितने साल तक? 4 से 5 साल तक आप ले सकते हैं। ठीक है, जैसे गन्ने में आपको मालूम है दो से तीन साल तक लेते हैं, ठीक है, ऐसे ही इसमें आप चार से पाँच साल तक रेटूनिंग ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आपका क्वेश्चन बनता है कि क्या पाइनएप्पल में रेटूनिंग होती है और रेटूनिंग होती है तो कितने साल तक हम ले सकते हैं, ठीक है। ये थी हमारी आज की क्लास। ये है आपके राजस्थान जीट का कोर्स और ये है agriculture complete foundation video course, ठीक है। जो बच्चे परचेज करना चाहते हैं वो सिंपली ऊपर लिखे कोड वाई चार सौ तैंतालीस, अगर ए कोड एक्टिव है तो आप देख सकते हैं वाई चार सौ तैंतालीस ए से आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए इस पे आपको सारे कंप्लीट वीडियो कोर्सेज मिलेंगे, हम आपको यहाँ पढ़ाते हैं, हमारे वीडियोस आपको इसमें भी मिलेंगे, ठीक है। उसमें हम और डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ वो आपको वीडियोस वहाँ पे अवेलेबल हैं, ठीक है। जो लोग यहाँ से परचेस करना चाहते हैं सिंपली उनको वेबसाइट पे जाना है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको कैसे परचेस करना है, ठीक है। यहाँ पे आप जाएंगे, अड्डा टू फोर सेवन सर्च करेंगे, अड्डा टू फोर सेवन सर्च करेंगे वैसे ही। और एक खुशखबरी और है आप लोगों के लिए कि जो बच्चे IBPS AFO की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी हमारा एक कंप्लीट वीडियो कोर्स लॉन्च हो चुका है, ठीक है। क्या IBPS AFO के लिए कंप्लीट वीडियो कोर्स आपका लॉन्च हो चुका है, तो जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं अगर परचेस करना चाहते हैं तो वो उसको परचेस कर सकते हैं। आप वेबसाइट पे जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे आप सिंपली सर्च करेंगे एग्रीकल्चर, ठीक है। जैसे आप एग्रीकल्चर सर्च करेंगे तो आपको एग्रीकल्चर से जितने रिलेटेड हमारे वीडियोस या आ, आपका क्वेश्चंस वगैरह, ठीक है, या मॉक टेस्ट सीरीज़ जिसके लिए भी है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। जैसे ये आपका कंप्लीट फाउंडेशन कोर्स है, आपको मैं कोड लगाना बता देता हूँ, ठीक है, ताकि आप, ठीक है, ये सिंपली आप व्यू ऑफर में जाएंगे, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पे कोड अप्लाई करेंगे वाई चार सौ तैंतालीस ए, ठीक है, जैसे ही आप अप्लाई करेंगे और अप्लाई करने के बाद आप देखेंगे कि आपका जो ये है वो हो गया है फाइव फाइव वन नाइन का, ठीक है, कितने का, फाइव फाइव वन नाइन का। अभी इसमें आपका सेवेंटी सेवन परसेंट ऑफ है, अभी इसमें एट्टी परसेंट ऑफ चल रहा था, ठीक है। वो आ, आपका जब फिर नया आएगा ऑफर तो फिर आपका मैं अनाउंस करूंगा कि एट्टी परसेंट ऑफ आपका आएगा, ठीक है। सिंपली आपको ऐसे करना है और आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। आप इसको वेबसाइट से भी परचेज़ कर सकते हैं, आप इसको हमारी जो एग्रीकल्चर अड्डा या अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन का ऐप है वहाँ से भी आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। सर फुल पेड कोर्स कितने का है आपके चैनल का, ऑल सब्जेक्ट का? ठीक है, रेडी हूँ बच्चा। ये मैंने आपको जो कोर्स दिखाया है यही कंप्लीट वीडियो फाउंडेशन कोर्स है, इसमें सारे सब्जेक्ट्स आपके रहेंगे। ये आपका जो पड़ेगा फाइव फाइव वन नाइन का आपको पड़ेगा। सर आज संदीप सर की क्लास नहीं हुई? हाँ बच्चा, वो आ, अभी थोड़ा सा लीव पर हैं, थोड़ी सी समस्या है, मंडे से वो कंटिन्यू करेंगे, ठीक है।
चलिए तो फिर कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।